हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि लास्ट वीडियो में हमने कुछ फंक्शंस किए थे, तो आज भी हम कुछ फंक्शंस करते हैं इस वीडियो में। तो चलिए हम प्रैक्टिकली करते हैं। सबसे पहले अब जो मैं फंक्शन कर रही हूँ वो है simpleinterest निकालना। simpleinterest यानी कि ब्याज निकालना, और इसी के साथ हमारा जो नेक्स्ट फंक्शन कवर होगा वो होगा division यानी कि डिवाइड करना। तो इसे प्रैक्टिकली करते हैं। इसके लिए देखिए सबसे पहले मुझे चाहिए प्रिंसिपल। प्रिंसिपल यानी कि मूलधन। मूलधन वह वैल्यू होगी जो हमने ब्याज पर लेनी है। तो मैं यहाँ फॉर एग्जांपल के लिए ले रही हूँ पिचहत्तर हज़ार रुपये, और रेट यानी कि दर, जिस दर से हमें ब्याज लगेगा, यहाँ मैं दे रही हूँ एट परसेंट। नेक्स्ट है टाइम। टाइम मैं दे रही हूँ फाइव ईयर्स, यानी कि हमने पाँच साल के लिए पिचहत्तर हज़ार रुपये आठ परसेंट दर से एक लोन लिया है। अब हमें इंटरेस्ट कैलकुलेट करना है कि हमें इस पिचहत्तर हज़ार रुपये के ऊपर कितना इंटरेस्ट देना होगा। तो इसका फार्मूला है मूलधन गुना दर गुना समय बटा सौ। सबसे पहले कॉलम को मैं थोड़ा बड़ा कर लेती हूँ। अब हम यहाँ पर फार्मूला टाइप करेंगे इक्वल्स टू मूलधन यानी कि प्रिंसिपल, ये है मेरा D three multiply by D four जो कि रेट है, and multiply by time and divide by hundred. मूलधन गुना दर गुना समय बटा सौ। तो ये देखिए यहाँ पे अमाउंट आ गया तीस हज़ार, यानी कि हमें ये तीस हज़ार रुपये इंटरेस्ट पे करना होगा पाँच साल के लिए। अब यहाँ देखिए जैसे ही मैं इसमें चेंज कर रही हूँ रेट या टाइम के अंदर, तो नीचे वाली जो मेरी अमाउंट है वो अपने आप चेंज हो रही है। नेक्स्ट दूसरे तरीके से हम simpleinterest कैलकुलेट करते हैं। मैं यहाँ पर रेट में परसेंटेज का साइन डाल रही हूँ। इसे पहले डिलीट करते हैं एंड यहाँ पर सबसे पहले परसेंटेज का साइन देना होगा। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले परसेंटेज का साइन दे रही हूँ। अब जो मेरी ब्याज दर है वो पाँच परसेंट थी, इक्वल्स टू ब्रैकेट शुरू। अब मैं यहाँ लिख रही हूँ वैल्यूज़ को, पिचहत्तर हज़ार गुना पाँच परसेंट गुना पाँच और ब्रैकेट बंद। अब हमें हंड्रेड से डिवाइड करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैंने यहाँ परसेंटेज का साइन दिया था। नेक्स्ट फंक्शन है हमारा R A N G rand इस फंक्शन की यूजेस के लिए अगर आपको अपनी शीट के ऊपर कोई भी न्यूमेरिक वैल्यूज़ एंट्री करनी है तो आप कर सकते हैं। जैसे कि अब देखिए यहाँ पे डेसिमल्स वैल्यू आएंगी, इक्वल्स टू फंक्शन टाइप करती हूँ मैं आर ए एन डी। देखिए दो फंक्शंस आ गए हैं। ब्रैकेट बंद शुरू करती हूँ एंड ब्रैकेट बंद करती हूँ मैं। तो ये देखिए यहाँ पे ये कंप्यूटर अपने आप ही वैल्यूज़ उठा रहा है और ये देखिए मेरी वैल्यूज़ चेंज हो रही हैं हर बार। जितनी बार भी मैं ड्रैग कर रही हूँ मेरी जो वैल्यू है वो चेंज हो रही हैं। अगर आप इन वैल्यूज़ को फिक्स करना चाहते हैं तो आप इसे सिलेक्ट करेंगे, कॉपी करेंगे, copy and after that paste options पे जाके वैल्यूज़ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो ये वैल्यू हमारी फिक्स हो जाएंगी। इसके बाद ये चेंज नहीं होंगी, ये वैल्यूज़ हमारी जो हैं वो फिक्स हो गई हैं, इनमें अब चेंजेस नहीं होगा और ना ही ये वैल्यू चेंज हो रही हैं। देखिए मेरे क्लिक करने पर। नेक्स्ट फंक्शन है R A N D between, randbetween. इसके अंदर हम ओनली पॉजिटिव वैल्यूज़ को दे सकते हैं। जैसे कि अभी मैं यहाँ पे फार्मूला लगाती हूँ R A N D between, double click करेंगे फंक्शन पे। तो अब यहाँ देखिए पैरामीटर में दो वेरिएबल्स आ रहे हैं, बॉटम एंड टॉप। तो बॉटम वैल्यू मैं दे रही हूँ वन एंड टॉप वैल्यू मैं दे रही हूँ हंड्रेड। तो अब यहाँ पर ये देखिए ये वन से लेकर और हंड्रेड तक के बीच की वैल्यूज़ को ही एंटर करेगा। अब ये वैल्यूज़ देखिए चेंज हो रही हैं। तो इसको आप ऐसे ही जैसे हमने पहले किया था सिलेक्ट करके कॉपी करेंगे एंड कॉपी करने के बाद यहाँ पे पेस्ट करेंगे। तो अब देखिए यहाँ वैल्यू चेंज नहीं होगी। नेक्स्ट फंक्शन है PMT, यानी कि आपने किसी अमाउंट के ऊपर लोन लिया हुआ है और आपको हर महीने उसकी किश्त भरनी है और आपको ये फाइंड आउट करना है कि मुझे इसके लिए कितनी किश्त देनी होगी। तो हम यहाँ पे लगाते हैं पेमेंट। अब मैं पेमेंट ले रही हूँ एक लाख रुपए। मान लीजिए आपने कोई प्रोडक्ट ख़रीदा है जिसकी वैल्यू वन लाख है और आपने उसका लोन लिया है, उसका, उसकी जो रेट यानी कि दर है वो मैं यहाँ दे रही हूँ बारह परसेंट और यहाँ हम परसेंट का साइन लगा रहे हैं साथ में। नेक्स्ट है टाइम, यानी कि आपने टाइम मैं यहाँ दे रही हूँ फाइव इयर्स। आपने कोई लोन लिया है या कोई प्रोडक्ट लिया है जिसकी कीमत एक लाख है, बारह परसेंट उसका ब्याज ब्याज दर है, टाइम पाँच और यहाँ फंक्शन लगा रहे हैं हम कि हमें एक महीने की कितनी किश्त देनी होगी। तो अब यहाँ देखिए PMT में जो वेरिएबल्स आए हैं, सबसे पहला आया है रेट। अब रेट जो है वो है हमारा बारह परसेंट, बारह परसेंट पर ईयर लगेगा। हमें एक महीने का फाइंड आउट करना है तो हम डिवाइड बाय बारह करेंगे इसको। उसके बाद है एन पीरियड, पीरियड हमारा है फाइव ईयर, तो इसको हम बारह से गुना करेंगे क्योंकि एक महीने का देना है हमें। एंड नेक्स्ट है हमारा पेमेंट जो है वन लाख रुपीस। ब्रैकेट बंद करती हूँ, एंटर करती हूँ तो ये देखिए अभी हमारी जो वैल्यू है वो डॉलर में आ रही है। बाईस सौ चौबीस रुपये और चौवालीस पैसे हमारी किश्त आई है पर मंथ। इसको आप कोमा वाले साइन पे जाकर डॉलर साइन हटा सकते हैं। तो ये देखिए अब मेरी बाईस सौ चौबीस रुपये की जो किश्त बनी है। अब इसमें मैं चेंजेस करती हूँ, एक रो ऐड करती हूँ, डाउन पेमेंट, यानी कि जब आपने एक लाख रुपए का लोन लिया तो उसके अंदर आपने सबसे पहले कुछ पेमेंट जमा करवाई होगी। मान लीजिए मैंने बीस हज़ार रुपये जमा करवाए हैं तो मेरी टोटल कीमत कितनी रह गई, अस्सी हज़ार रुपये। तो हम फार्मूले में चेंज करते हैं क्लिक करके E three minus E four, एक लाख में से बीस हज़ार रुपये माइनस हो जाएंगे और अस्सी हज़ार रुपये के अकॉर्डिंग ये देखिए मेरे सत्रह सौ नवासी रुपये और छप्पन पैसे जो है मेरी किश्त हो जाएगी।
नेक्स्ट फंक्शन आता है हमारा रो। हमें ये फाइंड रो के साथ नेक्स्ट कॉलम, नेक्स्ट फंक्शन आता है कॉलम फंक्शन। मान लीजिए मेरे पास बहुत बड़ा डाटाबेस है और मुझे रो और कॉलम नंबर फाइंड आउट करना है, तो मैं यहाँ टाइप करूँगी equals to row and bracket शुरू, यहाँ रेफरेंस देंगे हम, अभी कोई रेफरेंस नहीं दे रही हूँ। तो ये देखिए मैं ई इलेवन नंबर पे थी। इस तरह से आप बहुत से किसी डाटा में हैं, आपको रो नंबर या कॉलम नंबर फाइंड आउट करना है तो वो आप कर सकते हैं। नेक्स्ट मेथड है, मैं रेफरेंस के साथ दे रही हूँ इसको, इक्वल्स टू रो ब्रैकेट शुरू, रेफरेंस दिया है मैंने ई फोर ट्वेंटी थाउजेंड। तो ये देखिए हम फोर्थ नंबर की रो पे थे। तो इस तरह से हम किसी भी रो का रेफरेंस पता लगा सकते हैं जब हमारा डाटाबेस बहुत बड़ा हो। इसी तरह से कॉलम, अब जैसे मैं यहाँ एग्जांपल दे रही हूँ, आई कॉलम को मैंने सेलेक्ट किया है और यहाँ रेफरेंस दूंगी मैं जे कॉलम का, तो यहाँ मैंने दिया कॉलम, यहाँ मैंने रेफरेंस दिया है, तो यहाँ उसने कैलकुलेट किया है कि मैं टेंथ नंबर ऑफ कॉलम पे हूँ। इस तरह से आप किसी भी कॉलम और रो के रेफरेंस का पता लगा सकते हैं। नेक्स्ट फंक्शन आता है IPMT। जैसा कि एग्जांपल में दिखा दे रखा है मेरे पास यहाँ पर कि पेमेंट है, रेट है, टाइम है और ईएमआई है मेरे पास बाईस सौ चौबीस रुपये। अब मुझे IPMT से ये पता करना है कि कितने पर कि, इस बाईस सौ चौबीस रुपये की किश्त में कितना मेरा ब्याज लग रहा है और कितना मेरा एक्चुअल अमाउंट यूज़ हो रहा है इस किश्त के अंदर। तो उसके लिए सबसे पहले हम IPMT फंक्शन को देखेंगे। मैं यहाँ पर एंट्री करती हूँ मंथ एंड IPMT। I T, IPMT का मतलब है टोटल ब्याज कितना लग रहा है मुझे इस बाईस सौ चौवालीस में। तो यहाँ पे मैं मंथ कैलकुलेट कर रही हूँ। हमारे पास साठ मंथ है क्योंकि पाँच साल है और बारह गुना पाँच साठ। यहाँ फंक्शन कैलकुलेट कर रही हूँ IPMT ब्रैकेट शुरू, रेट यानी कि बारह परसेंट, तो यहाँ देखिए ये बारह परसेंट हो गया। अब अपने कीबोर्ड की हेल्प से हम इसे फिक्स करेंगे। पहले हम एक बार वैल्यूज़ एंटर करते हैं। नेक्स्ट आता है पीरियड, यानी कि वन मंथ। पहले हम, मैं इसे परमानेंट करती हूँ। कीबोर्ड से एफ फोर की प्रेस करेंगे तो ये देखिए ई फोर में डॉलर का साइन आ गया है। ये मेरा फिक्स एड्रेस है क्योंकि रेट जो है वो बारह परसेंट फिक्स है। इस अमाउंट के ऊपर बारह परसेंट ही ब्याज लगेगा और बारह से इसे डिवाइड करेंगे क्योंकि हम एक मंथ की निकाल रहे हैं। पीरियड वन मंथ जी फोर। उसके बाद है net period N P E R E five यानी कि पाँच साल, इसको भी हम फिक्स करते हैं। कीबोर्ड से एफ फोर की प्रेस करेंगे। नेक्स्ट आता है अमाउंट और बारह से मल्टीप्लाई करेंगे हम क्योंकि ये बारह मंथ चलेगी किश्त हमारी। उसके बाद आता है हमारा पेमेंट और ये देखिए इस बाईस सौ चौबीस में जो मेरा ब्याज है वो है एक हज़ार रुपये। यहाँ से मैंने और नेक्स्ट फंक्शन है मेरा PPMT, यानी कि एक हज़ार रुपये में अब मेरा बाकी का कितना बचा चौदह सौ चौबीस, वो मेरा एक्चुअल अमाउंट होगा। PPMT से वो निकालते हैं हम। यहाँ भी देखिए ई फोर यानी कि rate, after that G four यानी कि one month, after that time जिसे मैं फिक्स कर रही हूँ, एफ फोर की से हम इसे फिक्स करते हैं। ये डॉलर का साइन आ जाता है, इसे बारह से मल्टीप्लाई करेंगे। एंड आफ्टर that PV यानी कि पेमेंट वैल्यू, और इसे भी मैं फिक्स कर रही हूँ।
क्योंकि पेमेंट भी फिक्स होगी। और ये देखिए यहाँ पे बारह सौ चौबीस और एक हज़ार बाईस सौ चौबीस रुपये किश्त आ रही है मेरी। और टोटल में भी जो ईएमआई है उसकी जो टोटल वैल्यू है वो कितनी होनी चाहिए, बाईस सौ चौबीस। तो हम यहाँ सम फंक्शन लगाएंगे। उससे पहले मैं इसको ड्रैग कर लेती हूँ और पूरे साठ मंथ की जो मेरी किश्त है वो निकाल रही हूँ, एक्चुअल पेमेंट। और ये देखिए इस तरह से ये मेरी वैल्यूज़ बढ़ रही हैं। और साथ ही हम IPMT से ऐसे ही हम ब्याज निकाल लेते हैं कि मेरा कितना ब्याज लगेगा। यहाँ से हम इस वैल्यू को फिक्स कर लेते हैं। एंड अब देखिए मैं यहाँ पे ड्रैग कर रही हूँ तो साठ महीने का ही मेरा ब्याज निकल रहा है। और ये देखिए साठ महीने का ही मेरी एक्चुअल पेमेंट निकल गई है। अब हम यहाँ पे टोटल फंक्शन लगाएंगे इक्वल्स टू PPMT और IPMT का टोटल जो है वो बाईस सौ चौबीस रुपये ही निकलना चाहिए, इक्वल्स टू, और ये है मेरी equals to sum H four plus I four, दोनों का टोटल कितना होना चाहिए, बाईस सौ चौबीस रुपये। और ये देखिए टोटल कितना निकला है, बाईस सौ चौबीस। इसी तरह से हर मंथ बाईस सौ चौबीस रुपये किश्त जाएगी एंड टोटल ब्याज प्लस आपकी एक्चुअल पेमेंट भी हम कैलकुलेट कर सकते हैं इस फंक्शन से। तो आप इसे प्रैक्टिकली करके देखिए। Thank you.